ऊपर प्रभाव देखें, प्रशासन के ऊपर प्रभाव देखें तो इस प्रभाव को आप लोग समझना। एक तो हमारे देश के अंदर का प्रशासन जो इंडिया के अंदर ईस्ट इंडिया कंपनी कर रही थी, ठीक है? और से ईस्ट इंडिया कंपनी को भी कुछ इंस्ट्रक्शंस आ रहे होंगे, वो आपके क्या इंस्ट्रक्शंस आ रहे हैं वो भी तो हमें समझना है कि इंग्लैंड से ईस्ट इंडिया कंपनी को क्या इंस्ट्रक्शन आ रहे हैं। तो ये एडमिनिस्ट्रेशन आपके कौन सा हुआ, ये एक्सटर्नल एडमिनिस्ट्रेशन हुआ। तो पूरे सिस्टम में हम आपके यहाँ समझते क्या है कि Commercialism के फेज का एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर आपके क्या प्रभाव आपके पड़ा, ठीक। एक तो इंटरनल एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर और एक एक्सटर्नल एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर। तो इंटरनल एडमिनिस्ट्रेशन की अगर हम आपके बात करें तो इंडिया के अंदर ईस्ट इंडिया कंपनी ने प्रशासन में क्या किया, इंडिया के अंदर ईस्ट इंडिया कंपनी दुरुस्त किया, पुलिस सिस्टम को अच्छा बनाया, जुडिशरी की स्थापना की, एडमिनिस्ट्रेशन और रेवेन्यू मशीनरी मतलब राजस्व एकत्रण करने वाली मशीनरी। भारत में कलेक्टर के पद की देन आपके ईस्ट इंडिया कंपनी की ही थी। सत्रह सौ बहत्तर में भारत के पहले कलेक्टर बने थे आपके रॉल्फ सेल्डन, ठीक है, ध्यान रखना, ईस्ट इंडिया कंपनी ने ही आपके ये सिस्टम शुरू किया था, ठीक। इस पूरे सिस्टम को स्ट्रांग बनाया और सेंट्रलाइज बनाने की कोशिश की। सेंट्रलाइज यानी केंद्रीकृत, केंद्रीकृत का मतलब होता है शक्तियां टॉप की तरफ स्थित करना, समस्त शक्तियां टॉप में आपके स्थित करना, यह सिस्टम होता है आपके सेंट्रलाइज्ड सिस्टम, ठीक है। वहीं अगर हम देखें कि एक्सटर्नल, एक्सटर्नल एडमिनिस्ट्रेशन से तात्पर्य ये कि ये वो फेज था, ईस्ट इंडिया कंपनी कहां की थी, ब्रिटेन की। तो ब्रिटेन सरकार या ब्रिटेन की पार्लियामेंट भी तो इसको रेगुलेट या कंट्रोल कर रही होगी ईस्ट इंडिया कंपनी को। ब्रिटेन की पार्लियामेंट आपके कंपनी को आपके किन नियमों से कंट्रोल या रेगुलेट कर रही थी, तो समय समय पर ब्रिटिश पार्लियामेंट आपके ईस्ट इंडिया कंपनी को रेगुलेट करेगी, ठीक। यानी कि बेनियम जो ब्रिटेन से बन के आ रहे हैं, ये भारत के अंदर नहीं, ये तो ब्रिटेन सरकार ने कहा है कि ऐसा करो, ठीक है। तो अब इस फेज में एक तो आता है रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर, दूसरा चार्टर एक्ट सत्रह सौ चौरासी। रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर सबसे पहले तो इसमें याद रखना कि इसमें आपके हुआ क्या, या इस एक्ट को हम रेगुलेटिंग एक्ट कहते क्यों हैं, ठीक। सत्रह सौ तिहत्तर का एक्ट ये पहला एक्ट था जब ब्रिटिश पार्लियामेंट ने ईस्ट इंडिया कंपनी को रेगुलेट किया, मतलब उसको नियमित किया, उसकी शक्तियों को कंट्रोल किया। इस वजह से चूंकि सत्रह सौ तिहत्तर के एक्ट के द्वारा ब्रिटिश पार्लियामेंट ने पहली बार कंपनी की शक्तियों को आपके क्या किया, नियंत्रित किया, इसलिए इस एक्ट को कहते हैं रेगुलेटिंग एक्ट। इस एक्ट के अगर हम मेजर फीचर देखें तो आप लोगों ने पॉलिटी में भी पढ़े होंगे, हम आपको यहां भी बता देते हैं। इस एक्ट के द्वारा गवर्नर ऑफ बंगाल को आपके गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल बनाया गया, ठीक है। गवर्नर ऑफ बंगाल ये सिर्फ बंगाल का शासन देखता था, लेकिन governor general of Bengal, Bengal Bengal के साथ साथ मुंबई और मद्रास, बॉम्बे और मद्रास, इन तीन प्रेसिडेंसी का आपके शासन देखता था, ठीक है। पहला गवर्नर जनरल बंगाल था आपके कौन, वारेन हेस्टिंग्स, ये ध्यान रखना। इसी एक्ट में आपके कलकत्ता में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना का प्रावधान किया गया और सुप्रीम कोर्ट की स्थापना होती है सत्रह सौ चौहत्तर में। कब होती है, सत्रह सौ चौहत्तर में, ठीक है, ये ध्यान रखना। ये सुप्रीम कोर्ट के पहले मुख्य न्यायाधीश बने थे एलिजा इम्पे, ये पॉलिटी में आप लोगों ने पढ़ा होगा, ठीक। फिर चार्टर एक्ट सत्रह सौ चौरासी, सत्तासी का आपके अधिनियम क्या था, सत्रह सौ चौरासी के अधिनियम में इन्होंने बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को यह काम में जितनी भी कंपनी के डायरेक्टर्स थे, डायरेक्टर्स मतलब जिनके पास ईस्ट इंडिया कंपनी के शेयर थे, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को यह काम दिया गया कि भारत में जितनी भी आपके वाणिज्यिक गतिविधियां कंपनी की होती हैं ये उनकी रिपोर्ट ब्रिटिश पार्लियामेंट में देंगे। और बोर्ड ऑफ कंट्रोल को यह काम दिया गया कि भारत में जितनी भी आपके पॉलिटिकल मैटर है कंपनी के, पॉलिटिकल मैटर क्या होता है?
इंडस्ट्रियल इंपीरियलिज्म यानी कि औद्योगिक साम्राज्यवाद की अगर हम बात करें तो ये फ़ेज़ था 1813 से 1857 तक का। इंडस्ट्रियल इंपीरियलिज्म का सबसे पहले तो हम समझेंगे बैकग्राउंड, इसकी पृष्ठभूमि कि ये औद्योगिक साम्राज्यवाद ये शुरू कैसे हुआ, पहले ये समझेंगे, ठीक है। एक देश है आपके ये इंडिया और एक देश है आपके यूके या ब्रिटेन, ठीक। 1608 में ईस्ट इंडिया कंपनी भारत आती है, ये ट्रेड करती है। तो इस स्थिति में आपके होता क्या है कि भारत से ट्रेड के साथ जो भी इसे प्रॉफिट मिलता हो वो ये कमाती थी, ठीक है। फिर आगे चल के क्या होता है कि गोल्डन फरमान एक इशू होता है, ये बताया था हमने, इससे इसकी कॉस्ट कटिंग होती है तो कंपनी अपना पैसा बचाती है। इसी के साथ बेदारा वार और वांडीवास वार के द्वारा ये आपके विदेशी कंपनियों को भारत से बाहर करेगी, तो इसने और कॉस्ट कटिंग की, ठीक है, यहाँ पैसा बचाया। प्लासी और बक्सर के युद्ध के बाद इसने भारत में पॉलिटिकल कंट्रोल स्थापित किया, ठीक, तो इससे भारत की नीतियाँ इसने अपने फेवर में ली। और वहीं ट्रीटी ऑफ़ इलाहाबाद के द्वारा आपकी सत्रह में जो हुई, इसे भारत में राजस्व एकत्रण का आपके अधिकार मिल गया। इन सारी प्रक्रियाओं से आपके हुआ क्या कि जो ईस्ट इंडिया कंपनी पहले सिर्फ़ ट्रेड करती थी, अब ये ईस्ट इंडिया कंपनी आपके ट्रेड के अलावा भारत पर शासन भी करने लगी अप्रत्यक्ष रूप से, ठीक। इसके अलावा भारत से राजस्व का एकत्रण भी करने लगी। इसके अलावा ईस्ट इंडिया कंपनी का एक काम और था, ठीक, एक काम आपके क्या था कि ये किसी राजा अधीनता स्वीकार करो, हो सकता है राजा कर ले, तो राजा अगर अधीनता स्वीकार करता तो वो राजा इनको क्या करता था, गिफ्ट देता था, ठीक, उससे भी पैसा आना शुरू हुआ। इसके अलावा ईस्ट इंडिया कंपनी कई बार राजाओं से युद्ध करती और युद्ध में उन राजाओं को हरा के उनसे युद्ध का हर्जाना वसूल करती, कितना पैसा देना पड़ेगा, ठीक। तो ये विभिन्न विभिन्न सोर्सों से कंपनी के पास भारी मात्रा में पैसा आना शुरू हुआ। और कंपनी कहाँ की थी? इंग्लैंड की थी, यानी यूके की। तो भारी मात्रा में इंडिया से कंपनी ने पैसा भेजा कहाँ? यूके। तो आपके ट्रांसफर ऑफ़ वेल्थ यानी धन का हस्तांतरण, धन के हस्तांतरण की ये प्रक्रिया बहुत लंबे समय तक आपके यहाँ यूके के अंदर चलना शुरू हुई, ठीक। Commercialism के फ़ेज़ में इन्होंने पूरा यूनिडायरेक्शनल सिस्टम बना दिया कि पैसे का फ्लो आपके कहाँ से कहाँ हो रहा था, सिर्फ़ इंडिया से इंग्लैंड की तरफ़। सिचुएशन आपकी ये हो गई कि 10 20 25 साल में यूके के अंदर बहुत सारा पैसा जमा हो गया, जिसे कहते हैं surplus surplus money. Surplus money एक ऐसी स्थिति होती है कि खर्च है दस रुपए और इनकम है छह सौ रुपए, तो पांच सौ नब्बे रुपए कहाँ खर्च करोगे, ठीक। दो ही तरीके हैं अब आपके। यूके के अंदर वहाँ की सरकार और वहाँ के इंडस्ट्रियलिस्ट जो उद्योगपति या जो व्यापारी थे उन पर सरप्लस मनी आ गई। तो सरप्लस मनी को अब हम खर्च कैसे करेंगे? भारत के राजाओं के पास भी उस टाइम सरप्लस मनी होती थी, लेकिन जो भारत के राजा थे वो सरप्लस मनी को खर्च करते थे ताजमहल और कुतुब मीनार पे। किस पे खर्च करते थे? ताजमहल और कुतुब मीनार पे। लेकिन अंग्रेजों ने ऐसा ये नहीं किया। अंग्रेजों ने क्या किया कि इनके पास जो एक्स्ट्रा पैसा था उसे खर्च किया इन्होंने रिसर्च एंड डेवलपमेंट, अनुसंधान एवं विकास के ऊपर, रिसर्च एंड डेवलपमेंट के ऊपर।
अब रिसर्च एंड डेवलपमेंट के ऊपर जब कोई देश पैसा खर्च करेगा तो उससे उस देश में आपके होंगे नए नए इनोवेशन यानी कि आविष्कार। क्या होंगे? नए नए इनोवेशन यानी कि आविष्कार। अब ये जो आपके आविष्कार होंगे, इन आविष्कारों की दम पे आपके यहाँ आपके क्या होगा? इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन की शुरुआत होगी। कहाँ? यूके में, इंग्लैंड में। इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन से आपके तात्पर्य क्या है कि यहाँ नए नए आविष्कारों से नई नई मशीन बनी, स्टीम इंजन, पावर लूम, ठीक है। इन नई नई मशीनों के बनने से क्या हुआ कि यहाँ औद्योगिक क्रांति आई। यूरोप के अंदर जो औद्योगिक क्रांति आपके आई थी उसका आधार था भारत से गया हुआ पैसा। क्या था उसका आधार? भारत से गया हुआ पैसा, यह था आपके उसका आधार, ठीक है। तो भारत से गए हुए पैसे पे वहाँ इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन की शुरुआत हुई, औद्योगिक क्रांति की। इससे तात्पर्य क्या है? औद्योगिक क्रांति का मतलब होता है जो सामान हाथ से बनता था अब वो सामान मशीनों से बनने लगा। तो मशीनों से सामान बनने लगा तो इससे क्या हुआ, वहाँ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन बढ़ गया, औद्योगिक उत्पादन बढ़ गया। औद्योगिक उत्पादन जब इन कंपनियों का बढ़ेगा तो इनकी जरूरत क्या होगी? मार्केट। और यूरोप की मार्केट तो छोटी थी, क्यों छोटी थी? क्योंकि जनसंख्या कम थी। तो अब ये लोग मार्केट के रूप में देखेंगे किसको? इंडिया। इंडिया की पॉपुलेशन ज्यादा थी, ठीक। अगर हम इस प्रोडक्शन को इंडिया में खपाना शुरू कर दें, कहाँ खपाना शुरू कर दें? इंडिया में, तो इससे क्या होगा, ये मार्केट साइज बहुत बड़ा है इंडिया का, ठीक है। तो औद्योगिक साम्राज्यवाद का वो फेज था। ये करेंगे क्या इसमें, ब्रिटेन में आपके फैक्ट्रियाँ लगेंगी और ब्रिटेन की फैक्ट्रियों का पूरा सामान ये भारत लाएँगे और भारत के गांव-गांव तक ये ब्रिटिश प्रोडक्ट को पहुंचाएँगे। यही था औद्योगिक साम्राज्यवाद। इनका उद्देश्य क्या था औद्योगिक साम्राज्यवाद का, कि जो आपके सामान इंडिया में बन रहा है, सॉरी यूके में जो आपके इंडस्ट्रियल गुड्स बन रही हैं, औद्योगिक सामान, उस पूरे सामान को कहां शिफ्ट करना, इंडिया की मार्केट में शिफ्ट करना और इंडिया की मार्केट को पाट देना उस सामान से, ठीक। अब बात आप लोग से देखना, औद्योगिक साम्राज्यवाद के फेज में नेचर ऑफ ट्रेड, यानी कि आपके इस फेज में प्रकृति क्या थी बिजनेस की, ठीक। इस फेज के आते आते तक ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत के अधिकांश क्षेत्र को जीत लिया था, मैक्सिमम पार्ट इंडिया का ये जीत चुके थे। तो इस फेज में ईस्ट इंडिया कंपनी ने इस तरह की ट्रेड की स्थापना की जिससे कि उसका ज्यादा से ज्यादा जो आपके बेनिफिट है वो किसको मिले, ईस्ट इंडिया कंपनी को मिले। इस प्रकार के ट्रेड की स्थापना की, ठीक है। अब यहाँ आपके ईस्ट इंडिया कंपनी ने एक यूनिडायरेक्शनल ट्रेड, एक देशीय व्यापार को बढ़ावा दिया। एक देशीय व्यापार का मतलब आपके व्यापार का ज्यादा से ज्यादा फायदा ईस्ट इंडिया कंपनी का हो, ठीक। अब किस प्रकार की व्यवस्था की इन्होंने यह समझना, जैसे कि ये, ठीक। अब किस प्रकार की व्यवस्था की इन्होंने यह समझना, जैसे कि ये है इंडिया, इंडिया के अंदर गुजरात और ये महाराष्ट्र, और ये है यूरोप, यूरोप के अंदर आपके इंग्लैंड। आप सभी को पता है कि गुजरात में कपास होती है, कॉटन। अब इन्होंने क्या किया ईस्ट इंडिया कंपनी ने, अगर गुजरात की कपास इंग्लैंड जा रही है तो ये इस पर कोई टैक्स नहीं लगाते थे, लेकिन गुजरात की कपास अगर महाराष्ट्र जा रही है, क्योंकि महाराष्ट्र में भी बड़े बड़े उद्योगपति थे, ठीक, क्योंकि जो बड़े पैसे वाले होंगे वो सिर्फ इंग्लैंड में ही थोड़ी होंगे, वो तो भारत में भी होंगे। तो जो फैक्ट्रियाँ इंग्लैंड में लगेंगी तो वो फैक्ट्रियाँ भारत में भी तो लगेंगी, इंग्लैंड से मशीनें खरीद लाओ तो वो तो भारत में भी लग सकती है, तो भारत में भी लगी फैक्ट्रियाँ, लेकिन भारत की फैक्ट्रियाँ इन्होंने सक्सेस ही नहीं होने दी। क्यों नहीं सक्सेस होने दी? अगर गुजरात की कपास इंग्लैंड जाती थी तो ये ड्यूटी फ्री थी, मतलब इस पर कोई ड्यूटी नहीं लगती थी, लेकिन गुजरात की कपास अगर महाराष्ट्र चली जाती तो इस पर डबल ड्यूटी लगती थी, ट्रिपल ड्यूटी, तीन सौ परसेंट। तो ये कच्चा माल महँगा हो गया। अब वही आपके इंग्लैंड से कॉटन यहाँ गई तो कॉटन से कॉटन क्लॉथ बनाए और उसे आपके ये इंडिया की मार्केट में ले आए, ठीक। तो महाराष्ट्र में भी कॉटन से कॉटन क्लॉथ बनाएँगे। तो अगर इंग्लैंड से ये कॉटन क्लॉथ गुजरात आ रहा है तो इस पर भी ड्यूटी नहीं लगी, लेकिन महाराष्ट्र से जो कॉटन क्लॉथ गुजरात जाएगा इस पर फिर 300 परसेंट की ड्यूटी। तो इन्होंने इस प्रकार की व्यवस्था का निर्माण कर दिया भारत के अंदर कि जो भारतीय कंपनियाँ सामान बनाती थी वो तो हो गया महँगा, और भारत के अंदर जो सामान ब्रिटेन से आता था वो हो गया आपके सस्ता। किस प्रकार की व्यवस्था का निर्माण कर दिया कि जो भारतीय कंपनियाँ सामान बनाती थी वो तो आपके महँगा कर दिया इन्होंने भारत के अंदर, लेकिन जो सामान ब्रिटेन से आता था वो आपके इंडिया में सस्ता आता था। तो बाजार में बिकेगा कौन सा सामान? जो सस्ता मिलेगा। इसलिए ब्रिटिश सामान की पकड़ बाजार में बढ़ती गई, ब्रिटिश सामान की पकड़ बाजार में बढ़ती गई। तो इससे भारतीय कंपनियों को क्या होगा, जो भारत की फैक्ट्रियाँ होंगी उनको नुकसान होगा, और नुकसान हुआ भी। तो यहाँ आपके इंडिया के अंदर बनने वाला सामान महँगा और इंग्लैंड से आने वाला सामान हो गया सस्ता। ये इन्होंने कर दिया आपके पूरे ट्रेड का नेचर, ये कर दिया। अब आगे समझना इससे क्या होगा। बीओसी और बीओडी एक बार फिर समझ लो। बोर्ड ऑफ कंट्रोल जो आपके था उसमें ब्रिटिश पार्लियामेंट के एमपी थे, और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर जो था आपके उसमें ईस्ट इंडिया कंपनी के डायरेक्टर थे। बोर्ड ऑफ के डायरेक्टर थे। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर भारत में कमर्शियल मैटर देखता था कंपनी के, और बोर्ड ऑफ कंट्रोल भारत में पॉलिटिकल मैटर देखता था कंपनी के। यूनिडायरेक्शनल ट्रेड में यह बताया कि अगर आपके इंडिया से कच्चा माल कहां जा रहा है इंग्लैंड, तो ये ड्यूटी फ्री है। ड्यूटी फ्री मतलब टैक्स नहीं लग रहा, और यहां से बना हुआ माल इंडिया आ रहा है तो इस पर भी टैक्स नहीं लग रहा। लेकिन जब भारत के अंदर कच्चा माल एक जगह से दूसरी जगह जाएगा और इसमें मैन्युफैक्चरिंग गुड्स एक जगह से दूसरी जगह आएँगी तो यहाँ डबल ड्यूटी लग रही है। मतलब भारत के सामान पे ड्यूटी ज्यादा थी और इंग्लैंड के सामान पे ड्यूटी कम थी, इसलिए आपके क्या होगा, भारत का सामान महँगा हो जाएगा। एजेंसी आपके क्या होती है राणा, भारत के सामान पे ईस्ट इंडिया आपके ड्यूटी लगाते थे। प्रेसिडेंसी आपके क्या होती है, उस समय आपके 1773 से पहले भारत के अंदर तीन प्रेसिडेंसी थी, बंगाल प्रेसिडेंसी, बॉम्बे प्रेसिडेंसी, ये तीन प्रेसिडेंसी होती है। प्रेसिडेंसी एक ऐसी इकाई या एक प्रेसिडेंट करता था, सिंपल भाषा में समझें। 1773 में आपके ये तीनों presidency governor general of Bengal के अधीन कर दी गई। इन तीनों प्रेसिडेंसी का प्रमुख बना दिया गया governor general of Bengal. Presidency एक ऐसा नगर जिसका शासन प्रेसिडेंट और उसकी काउंसिल करती थी। तो सिर्फ तीन ही प्रेसिडेंसी थी इनकी, ईस्ट इंडिया कंपनी की। सामान हाथ से बन रहा है वो सामान मशीनों से बनना लगे, जो सामान हाथ से बन रहा है वो मशीनों से बनने लगे, ठीक है। इंपीरियलिज्म का इंडिया के ऊपर क्या प्रभाव पड़ा, ठीक है। तो इंडस्ट्रियल इंपीरियलिज्म का अगर हम इंडिया के ऊपर प्रभाव देखें तो सबसे पहले इंडिया की इकोनॉमी पे प्रभाव देखेंगे। इंडिया की इकोनॉमी में एग्रीकल्चर और इंडस्ट्रीज के ऊपर, फिर हम देखेंगे इंडिया की सोसाइटी के ऊपर प्रभाव, फिर हम देखेंगे इंडिया के एडमिनिस्ट्रेशन यानी कि आपके प्रशासन के ऊपर प्रभाव। कौन सा? Internal administration and external administration. यहाँ कर रहे हैं, अब हम आपको बाद में समझाएँगे इफ़ेक्ट। अब हम कंसेप्ट पे आगे आ रहे हैं, इसको याद रखना। फ़र्स्ट कलेक्टर आपके रॉल्फ सेल्डन और फ़र्स्ट चीफ जस्टिस थे आपके। वहाँ आपको लिखना पड़ेगा हिस्ट्री, वहाँ अपने आप आपके दिमाग में चलना शुरू हो जाएगा। जैसे कि क्वेश्चन आया कि वाणिज्यवाद के चरण का भारतीय कृषि या भारतीय उद्योगों के ऊपर क्या प्रभाव पड़ा, तो ये आपको फैक्ट में नहीं मिलेगा, ये ये आप तभी लिख पाओगे जो हमने आपको समझाया है, ठीक। या इकोनॉमी में सबसे पहले आते हैं हम इंडस्ट्रियल इंपीरियलिज्म का एग्रीकल्चर यानी कृषि पर प्रभाव। अब आप लोग समझना, इस समय आपके औद्योगिक साम्राज्यवाद की शुरुआत हो चुकी थी। औद्योगिक साम्राज्यवाद की शुरुआत का मतलब आपके ये था कि अब ये जो सामान होगा ये मशीनों से बनेगा। सामान कोई भी बनाओ, हर सामान को बनाने के लिए रॉ मटेरियल चाहिए, कच्चा माल। जैसे कॉटन क्लॉथ बनाना है तो रॉ मटेरियल कॉटन हो गया, शक्कर बनानी है तो रॉ मटेरियल शुगर कैन हो गया, नील बनानी है तो इंडिगो आपके हो गया, ठीक है, आपकी चाय बनानी है तो रॉ मटेरियल चाय की पत्ती हो गई। यानी कि इन सब सामानों के लिए रॉ मटेरियल की जरूरत पड़ती थी, ठीक है। औद्योगिक साम्राज्यवाद में जब मशीनों से सामान बनना आपके शुरू हुआ तो अगर हाथों से एक दिन में आपके 200 पॉइंट सामान बनता था या 200 यूनिट, तो मशीनों से अब 2 लाख यूनिट सामान बनेगा। तो यहाँ क्या होगा कि इंडस्ट्रियल इंपीरियलिज्म के फ़ेज़ में मशीनों से सामान बनने के कारण कच्चे माल की मांग बढ़ गई, रॉ मटेरियल में वृद्धि होगी। तो यहाँ हुआ आपके ये कि इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन की शुरुआत ने रॉ मटेरियल की डिमांड बढ़ा दी, रॉ मटेरियल की डिमांड बढ़ा दी। मतलब पहले इंग्लैंड भारत से दस टन कॉटन लेता था, अब उसे सौ टन कॉटन चाहिए था, ठीक है। इंग्लैंड भारत से आपके दस टन चाय लेता था, चाय की पत्ती, अब उसे सौ टन चाय की पत्ती चाहिए। दस टन नील लेता था तो अब इसे सौ टन आपके नील चाहिए, ठीक है। तो यहाँ रॉ मटेरियल की डिमांड बढ़ी। इस रॉ मटेरियल की डिमांड ने कैश क्रॉप नकदी फ़सलों की डिमांड बढ़ा दी। फ़सलें दो प्रकार की होती हैं, एक फ़ूड क्रॉप जिनको खाने में प्रयोग करते हैं जैसे गेहूँ चावल दाल, एक कैश क्रॉप जो उद्योगों के रूप में या इंडस्ट्रीज़ में रॉ मटेरियल का कार्य करती हैं, ठीक है। दो प्रकार की फ़सलें होती हैं, फ़ूड क्रॉप जो खाने के काम में आती है, कैश क्रॉप जो उद्योगों में कच्चे माल के रूप में प्रयोग की जाती है। जब इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन के कारण रॉ मटेरियल की डिमांड बढ़ी तो कैश क्रॉप की डिमांड बढ़ेगी, नकदी फ़सलों की। तो अब आपके हुआ क्या कि ब्रिटेन के अंदर फैक्ट्रियाँ तो लग गई, लेकिन ब्रिटेन के अंदर रॉ मटेरियल होता ही नहीं था। ना तो ब्रिटेन के अंदर कपास होता था, ना ही ब्रिटेन के अंदर गन्ना होता था, ना ही ब्रिटेन के अंदर नील होता था, ये सब होते कहाँ थी फ़सल। जबरदस्ती आपके कैश क्रॉप आपके करवाया। भारतीय किसानों से कहा इन्होंने, अब तुम गेहूँ चावल नहीं उगाओगे, अब तुम नील उगाओगे, ठीक, यानी अब आप दाल नहीं उगाओगे, अब आप कपास उगाओगे। जबरदस्ती इन्होंने भारतीय किसानों से कैश क्रॉप करवाया। जब भारतीय किसानों से कैश क्रॉप करवाया तो मान लिया आपका ये किसी किसान का खेत है।
पहले इस पूरे खेत के ऊपर आपके फ़ूड क्रॉप होती थी, पूरे पे फ़ूड क्रॉप होती थी। इस फ़ेज़ में इन्होंने ज़बरदस्ती कहा कि आधे पे आप फ़ूड क्रॉप करोगे और आधे पे कैश क्रॉप करोगे। तो इस प्रक्रिया से हुआ क्या कि भारत में फ़ूड क्रॉप का आपके उत्पादन घटेगा, क्योंकि ये किसानों से ज़बरदस्ती क्या करवाएँगे? नकदी फ़सल करवाएँगे। किसान पे बेचारे पे एक बीघा का खेत है, अब ये ज़बरदस्ती आधे बीघा पे जब नकदी फ़सल करवाएँगे तो आधे बीघा पे फ़ूड क्रॉप होगी। तो सिचुएशन ये हुई कि ये फ़ूड क्रॉप आपके कम हुई और आगे चल के होगा क्या, यही कारण बनेगा भारत में भीषण अकाल का। आप लोगों ने देखा कि ब्रिटिश सिस्टम में या आपके ब्रिटिश के शासन में भारत में बड़े भारी अकाल पड़े जिनमें लाखों लोगों की मृत्यु हुई। मुगल साम्राज्य तक ऐसे अकाल क्यों नहीं पड़े? क्योंकि भारत के अंदर जो राजा थे वो आपके हमेशा फ़ूड क्रॉप को बढ़ावा देते थे। ठीक, इनके गोदामों में फ़ूड क्रॉप पड़ा रहता था, किसानों पे फ़ूड क्रॉप एक्स्ट्रा एक्सेस में पड़ी होती थी, इसलिए अकाल। लेकिन ब्रिटिश इंडिया में जो इन्होंने कैश क्रॉप को बढ़ावा दिया तो फ़ूड क्रॉप का प्रोडक्शन कम हो गया। फ़ूड क्रॉप का प्रोडक्शन जब आपके कम हो गया तो फ़ूड क्रॉप किसान उतनी ही कर पाता जितना एक साल के लिए पर्याप्त होती। तो इसका नुकसान क्या होता? इसका नुकसान आपके ये होता कि अगर दूसरे साल अकाल पड़ गया, पानी क्या अकाल पड़ गया, भूखों मरेंगे लोग। तो ब्रिटिश भारत में आपके लाखों लोग भूखे सिर्फ़ इस वजह से आपके मरे कि ब्रिटेन के अंदर जो फैक्ट्रियाँ लगी हैं, इन अंग्रेज़ों को उन फैक्ट्रियों के लिए कच्चे माल की चिंता थी, ना कि भारतीय किसानों की। ठीक, तो यही था भारत में आपके ब्रिटिश भारत में बड़े बड़े अकालों का। अब सिर्फ़ ये शोषण किया, उससे क्या हुआ? इन्होंने किसानों से ज़बरदस्ती नकदी फ़सलें तो करवाई, लेकिन नकली फ़सलें कैसे करवाई? इन्हें पता है कि एक बीघा में दस हज़ार की आपके कपास होगी, तो ये क्या करते, जैसे ही किसान कपास वो बातें और उससे कहते दो हज़ार रुपए पकड़ो, सारी कपास हमें दे देना। मतलब ज़बरदस्ती भी करवा रहे हैं और उसकी कीमत भी नहीं दे रहे हैं, ज़बरदस्ती कम कीमत पर खरीदेंगे ये। तो यहाँ क्या हुआ कि किसानों से ज़बरदस्ती भी करवाई और उनको उनकी फ़सल की कम कीमत दी। तो बेचारे किसान अब तितरफा परेशान हो गए। टैक्स जो पहले से ही चला आ रहा था, फ़ूड क्रॉप ये कम हो गई, भूखों मरने की नौबत आ गई, कैश क्रॉप की कीमत नहीं मिल रही है किसानों को। तो ये किसानों का शोषण इतना एक्सट्रीम हो गया कि अब पूरे भारत के अलग अलग क्षेत्रों में जब ये किसान आपके संगठित होंगे तो या तो किसान विद्रोह को जन्म देंगे और या फिर तब तक अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में किसान भागीदारी ले लेंगे। कोई कमेंट यहाँ तक? आईसीएस यानी इंडियन सिविल सर्विसेज़। चलो फटाफट पूछो, कोई डाउट हो तो। भारतीय उद्योगों पे अब आपके प्रभाव। हमने आपको बताया कि ब्रिटिश गवर्नमेंट ने इंडिया में इस तरह की व्यवस्था बनाई कि ये जो भारत का बाज़ार था, किसका बाज़ार था आपके? भारत का बाज़ार। भारत के बाज़ार में आपके दो प्रोडक्ट थे, दो प्रोडक्ट कौन कौन सा? एक तो वह प्रोडक्ट जो ब्रिटेन से आपके आ रहा था, ठीक, और एक वो प्रोडक्ट जो आपके भारतीय उद्योग बना रहे थे, भारतीय उद्योग बना रहे थे। इन्होंने इस प्रकार की व्यवस्था का निर्माण किया कि जो प्रोडक्ट ब्रिटेन से आ रहा था वो होगा सस्ता और जो प्रोडक्ट भारत की इंडस्ट्रीज़ बना रही है वो हो गया महँगा। तो इससे क्या होगा? इससे होगा ये कि जब भारतीय प्रोडक्ट आपके महँगा होगा तो ये कम बिकेगा, ठीक, और अगर ये कंपनियाँ कंपटीशन करेंगी ब्रिटिश प्रोडक्ट से तो घाटे में चली जाएँगी। तो ज्यादातर जो इंडियन इंडस्ट्रीज़ थी वो आपके घाटे में आ गई या फिर आपके बंद हो गई। दोनों ही स्थितियों में आपके जब इंडस्ट्री बंद होगी या घाटे में आएगी तो बेरोजगारी बढ़ेगी, इंडस्ट्री बंद हो गई, बेरोजगारी बढ़ गई।
लोग जो आपके बेरोजगार आपके होंगे, ये बेरोजगार फिर कहाँ जाएँगे? गाँव में। गाँव में जाएँगे तो खाना तो खाएँगे, और दबाव बढ़ा दिया कृषि के ऊपर। ठीक, भारतीय कृषि बहुत समृद्ध कृषि हुआ करती थी आपके गुप्त काल तक और आपके मुगल काल तक। ठीक, मुगलों ने भारत में अत्याचार चाहे कितना भी किया हो, लेकिन कृषि से समझौता नहीं किया इन्होंने, कृषि पर तो फोकस किया था। लेकिन अंग्रेजों ने इस प्रकार की व्यवस्था का आपके निर्माण कर दिया कि पूरी ब्रिटिश व्यवस्था का भार इंडियन एग्रीकल्चर पे आ गया। ठीक, शोषण बढ़ता गया। इस फ़ेज़ के आते आते तक इन्होंने इंडियन इंडस्ट्रीज़ और इंडियन एग्रीकल्चर दोनों को लगभग समाप्त कर दिया। आते हैं हम इंडस्ट्रियल इंपीरियलिज्म का भारतीय समाज के ऊपर प्रभाव, इंडियन सोसाइटी के ऊपर प्रभाव। अब यहाँ आपके होगा क्या, हमने आपको बताया कि जो वाणिज्यवाद का जो चरण था, वाणिज्यवाद के चरण में ब्रिटिशर्स को आपके क्या लगा, ब्रिटिशर्स को आपके लगा क्या, ब्रिटिशर्स ने भारतीय समाज का आपके अध्ययन शुरू किया। तो Commercialism के फ़ेज़ में, Commercialism यानी कि वाणिज्यवाद के चरण में जब ब्रिटिशर्स ने इंडियन सोसाइटी का अध्ययन शुरू किया तो इन्होंने हिंदू धर्म और मुस्लिम धर्म दोनों की स्टडी की। ठीक, जब इन्होंने हिंदू धर्म और मुस्लिम धर्म की स्टडी की तो ब्रिटिशर्स को भारत की सोसाइटी के अंदर कई लूप होल्स नजर आए, कई कमियाँ नजर आई। ठीक है, जैसे कि उस समय के आपके भारत में आपकी सती प्रथा चलती थी, तो इन्होंने सती प्रथा को अठारह सौ उनतीस में समाप्त किया। भारत की सोसाइटी के अंदर दास प्रथा चलती थी, 1843 में इन्होंने दास प्रथा समाप्त किया। उस समय आपके भारत में विधवा महिला शादी नहीं कर सकती थी, लेकिन अठारह सौ छप्पन में इन्होंने विधवा पुनर्विवाह लागू किया। तो यहाँ आपके क्या हुआ, ठीक, कि इन्होंने जो आपके भारत के समाज में सुधार के नाम पे जो इंटरफियर किए, हालाँकि हस्तक्षेप पॉजिटिव था, लेकिन आपके होता क्या है कि जब कोई बाहरी व्यक्ति आपके समाज में हस्तक्षेप करना शुरू कर दे, तो यहाँ समाज में लोगों को क्या लगा कि आर्थिक रूप से तो इन्होंने हमें लूट ही लिया है, अब ये हमारे समाज में भी उठापटक शुरू कर दें। ठीक, जैसे कि आपके किसी गाँव में आप जाओ और किसी गाँव में कोई विदेशी व्यक्ति आपके यहाँ आप शासन कर रहा हो, या कोई भी आपके फॉर एग्जाम्पल विदेशी व्यक्ति आए और गाँव में जाके कहे कि नहीं लव मैरिज बिल्कुल सही है, लेकिन भारतीय गाँव में तो आज भी लव मैरिज आपके गलत मानते हैं लोग। ठीक है, तो अब गाँव के लोग क्या कहेंगे, ये बाहर का व्यक्ति जबरदस्ती हमारी सोसाइटी में इंटरफियर करने लगा है। ठीक, भले ही वो रेशनल बात कह रहा हो, तो ये अंदर लोगों को क्या लगा कि ये आर्थिक रूप से तो पहले ही हमें परेशान किए हुए हैं, अब ये हमारे समाज को भी तोड़ने का काम कर रहे हैं, हमारी जो सामाजिक मान्यताएँ जो सदियों से चली आ रही हैं उनको भी अभी बदले दे रहे हैं। तो भारतीय समाज में कहीं ना कहीं गुस्सा इससे बढ़ेगा। सिर्फ यहीं तक नहीं किया, जब आपके अंग्रेजों ने भारत में एजुकेशन का प्रसार किया, शिक्षा का प्रसार किया, शिक्षा के प्रसार के द्वारा आपके इन्होंने एक काम और किया, जब हिंदू और मुस्लिम, तो इन्होंने हिंदू धर्म के लोगों को हिंदू धर्म की कमियाँ बताई। ठीक, जैसे कि इन्होंने दलितों से कहा क्या रखा है आपके धर्म में, अनटचेबिलिटी का बिहेवियर होता है आपसे, अस्पृश्यता का, आपको ये लोग साथ में भी नहीं बैठने देते हैं, आप क्रिश्चियन बन जाओ, हम आपको अपने साथ बिठाएँगे। ठीक है, ठीक यही काम मुस्लिम धर्म में। तो हिंदू और मुस्लिम धर्म की आपके जो इनकी कमियाँ थी, इस कमियों का फायदा उठा के इन्होंने भारत में क्रिश्चियनिटी यानी कि ईसाइयत का विस्तार किया। जब इन्होंने हिंदू और मुस्लिम आपके धर्म के लोगों को ईसाई बनाना शुरू किया, तो आपके जो हिंदू धर्म के जो लोग थे या जो इंटेलेक्चुअल्स थे हिंदू और मुस्लिम धर्म के, ठीक, अब उनमें गुस्सा बढ़ा कि ये तो धीरे धीरे पूरे भारत को ईसाई बना देंगे, पूरे इंडिया को क्रिश्चियंस बना देंगे, सोशल इंटरफियर कर दिया इन्होंने। तो सीधा सीधा पहले फ़ेज़ में किसी को ईसाई नहीं बना रहे थे, सिर्फ व्यापार कर रहे थे और सिर्फ रेवेन्यू कलेक्ट कर रहे थे। पहले फ़ेज़ में इन्होंने भारत की इकोनॉमी को ट्रैक पे लिया, दूसरे फ़ेज़ में इन्होंने पूरी सोसाइटी को कोलैप्स कर दिया। इंडिया के अंदर जो आपके वेस्टर्न कल्चर और वेस्टर्नाइजेशन की जो इन्होंने प्रॉपर शुरुआत की वो इस सेकंड फ़ेज़ में की। ठीक है, तो इन्होंने आपके ये दूसरे फ़ेज़ में कर क्या दिया, इन्होंने आपके इंडियन सोसाइटी में इंटरफियर किया, क्रिश्चियनिटी का एक्सपेंशन किया। इसके इन्होंने आपके इंडियन सोसाइटी में इंटरफियर किया, क्रिश्चियनिटी का एक्सपेंशन किया। इसके साथ में हुआ ये कि जब ब्रिटेन ने भारतीय राजाओं को जीता या ईस्ट इंडिया कंपनी ने आपके इंडियन किंग्स, इन भारतीय राजाओं को जीता तो अब इसमें हुआ क्या? पहले आपके क्या था कि मंदिर और मस्जिद जो होते थे, इनको राजा महाराजा दान देते थे। मंदिर के पास जमीनें होती थी, मस्जिद के पास होती थी, राजा महाराजा इनको एनुअल सैलरी देते थे। जब ये राजा महाराजा नहीं रहे तो ब्रिटिश ने क्या किया, इन ब्रिटिशर्स ने जो मंदिर और मस्जिद के जो आपके रिलीजियस हेड होते थे, धर्मगुरु, ठीक, उनसे मंदिर मस्जिद की जमीनें छीन ली, कहा कि कोई ज़मीन नहीं, भगवान और अल्लाह को किसी ज़मीन की ज़रूरत नहीं है, वापस करो ये हमारे लिए, ठीक है। उलेमा और धर्मगुरुओं के आपके जो पुरोहित थे, उनके विशेषाधिकार छीन लिए, ठीक, राजाओं ने इनको विशेषाधिकार दिए थे, इनको आपकी बग्घियाँ दी कि आप बग्घियों पे चलो, ठीक, इनको आपके नौकर चाकर दिए, उठा के इन्हें सब वापस ले लिए, सब वापस करो, आप लोग रिलीजियस हेड हो, आपको किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। तो इससे क्या हुआ कि भारत के अंदर जो रिलीजियस हेड या धर्मगुरु थे, इनके विशेषाधिकार जब समाप्त किए तो इन लोगों में भी आपके गुस्सा बढ़ा, ठीक। याद रखना कि जनता अपने से आंदोलन या विद्रोह करे ना करे, लेकिन अगर रिलीजियस हेड ने एक बार बोल दिया, जैसे कि आपके आज भी किसी भी मस्जिद से खड़ा होकर कोई इमाम बोल दे, या फिर आपके भारत में जो शंकराचार्य की जो पोस्ट है वो बोल दे, तो हिंदू और मुस्लिम जो कम्युनिटी है वो बड़ी तेज़ी से एक्टिव होती है। जहाँ धर्म काम करता है वहाँ तर्क बंद हो जाता है, ये ध्यान रखना, ठीक है। इसके साथ ही इन्होंने किया क्या, एक रेशियल डिस्क्रिमिनेशन किया इन्होंने, एक नस्लीय भेदभाव। नस्लीय भेदभाव कैसे कि कंपनी के अधीन आपके ब्रिटिशर्स भी नौकरी करते थे और भारतीय लोग भी नौकरी करते थे। तो जो भारतीय लोग नौकरी करते थे उनको सैलरी कम मिलती थी, जो भारतीय लोग कंपनी में नौकरी करते थे उनको आपके क्या थे, उच्च पोस्ट पर नहीं भेजा जाता था। तो ये इन्होंने आपके एक दूसरा काम किया। इस नस्लीय भेदभाव से आपकी प्रॉब्लम ये क्रिएट हुई, क्या हुई इस नस्ली भेदभाव से कि कंपनी के अधीन जो भारतीय लोग नौकरी कर रहे हैं उनका विश्वास आपकी कंपनी से आपके उठ गया, ठीक, कि हम दूसरी नस्ल के हैं इस वजह से हमारे साथ इतना भेदभाव कर रहे हैं। अब हम आगे यहाँ देखते क्या हैं, अगला पॉइंट, इंडस्ट्रियल इंपीरियलिज्म का एडमिनिस्ट्रेशन यानी कि आपके प्रशासन के ऊपर प्रभाव। यहाँ इन्होंने आपके किया क्या, एक इंटरनल एडमिनिस्ट्रेशन और एक एक्सटर्नल Administration. इंटरनल Administration में इन्होंने सेंट्रलाइज्ड सिस्टम की स्थापना की। पूरे भारत में सबसे आपके governor general of India, governor general of India, इस पोस्ट का आपके क्या किया इन्होंने, गठन किया, ठीक है, गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया। अब आगे यहाँ समझना, इस पोस्ट का आपके इन्होंने किया गठन, ठीक है, गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया, सारी शक्तियाँ इसके पास आ गई। इन्होंने पूरे सिस्टम को कैसा कर दिया, सेंट्रलाइज्ड, केंद्रीकृत। केंद्रीकृत मतलब सारी शक्तियाँ टॉप में एक व्यक्ति के पास निहित हो जाए, ये सिस्टम कहलाता है सेंट्रलाइज्ड सिस्टम। इसी फ़ेज़ में जब गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया की पोस्ट आएगी, पूरा सिस्टम केंद्रीकृत कर देंगे ये, ठीक है। इसके साथ army, police, judiciary, law and order और रेवेन्यू मशीनरी को ये दिनों दिन आगे आए। तो अब हम समझते हैं इनका एक्सटर्नल Administration. एक्सटर्नल Administration में इस समय एक तो चार्टर एक्ट 1813 आएगा, चार्टर एक्ट 1833 आएगा, चार्टर एक्ट अठारह आएगा। पहले आएगा चार्टर एक्ट 1813। 1813 1813 से पहले आपके क्या था कि इंग्लैंड की सिर्फ़ एक कंपनी भारत के साथ ट्रेड करती थी, वो थी East India Company. East India Company.
लेकिन इस समय के आते आते तक जब इंग्लैंड में इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन यानी कि औद्योगिक क्रांति की जब आपकी शुरुआत होती है तो इंग्लैंड में कई व्यापारिक घराने या कई नई इंडस्ट्रीज का उदय होगा और ये कई नई इंडस्ट्रीज ब्रिटिश शासन के ऊपर आपके दबाव डालेंगी कि उन्हें भी भारत में व्यापार करने की अनुमति दी जाए। तो इंग्लैंड में आपके जो नई नई कंपनियाँ आएँगी, वो जब ब्रिटिश सरकार के ऊपर ये दबाव डालेंगी कि उन्हें भी भारत में व्यापार करने की अनुमति दी जाए तो उनके दबाव में ब्रिटिश पार्लियामेंट यहाँ आपके कानून लाएगी, company monopoly restricted in India. Bharat में सिर्फ़ अब ईस्ट इंडिया कंपनी ही व्यापार नहीं करेगी, इंग्लैंड की अन्य कंपनियाँ भी भारत के साथ व्यापार कर सकती है। पहला पॉइंट क्लियर हुआ, ठीक है। यहाँ लेकिन एक कंसेप्ट था, अपवाद, भारत के साथ चाय का व्यापार सिर्फ़ ईस्ट इंडिया कंपनी करेगी, ठीक। चाय का व्यापार इंग्लैंड की अन्य दूसरी कंपनी भारत के साथ नहीं कर सकती। दूसरा, चाइना, चाइना मतलब चीन, चाइना के साथ आपके इंग्लैंड की सिर्फ़ एक कंपनी ही ट्रेड करेगी, वो करेगी ईस्ट इंडिया कंपनी। तो यहाँ क्या याद रखना है, भारत में कंपनी का व्यापारिक एकाधिकार आपके समाप्त कर दिया गया। अब इंग्लैंड की अन्य कंपनियाँ भी भारत के साथ व्यापार कर सकती हैं, लेकिन भारत में चाय का व्यापार सिर्फ़ ईस्ट इंडिया कंपनी करेगी और चाइना के साथ व्यापार सिर्फ़ ईस्ट इंडिया कंपनी करेगी। पहला प्रोविज़न। दूसरा प्रोविज़न आपके क्या था, इस एक्ट के द्वारा जो क्रिश्चियन मिशनरीज होते हैं, जो घूम घूम के धर्म प्रचार करते हैं क्रिश्चियन धर्म का, क्रिश्चियन मिशनरीज को भारत में धर्म प्रचार की अनुमति मिल गई। यानी कि अब आपके इंग्लैंड से, ठीक, जो पादरी होते हैं, जिन्हें फादर और सिस्टर बोलते हैं, ये फादर और सिस्टर भारत आएँगे और घूम घूम के भारतीयों को क्रिश्चियन बनाएँगे, ठीक, ये इस एक्ट के द्वारा अनुमति मिली। बाद में अगला चार्टर एक्ट 1833, नेक्स्ट प्रोविजन आपके आया। चार्टर एक्ट 1833 के द्वारा किया आपके क्या गया, कंपनी मोनोपोली टोटली रिस्ट्रिक्टेड, अर्थात भारत में अब ईस्ट इंडिया कंपनी का व्यापारिक एकाधिकार पूरी तरह समाप्त कर दिया गया, ठीक। इंग्लैंड की आपके अन्य कंपनियाँ भारत के साथ अब कोई भी व्यापार कर सकती हैं, ठीक। 1813 में अभी चाय के साथ एकाधिकार बना हुआ था, ध्यान रखना, क्वेश्चन आता है आपके कभी-कभी कि कंपनी की चाय के ऊपर मोनोपोली कब खत्म की गई, तो ये 1833 में हुई है, ठीक है। यानी कि 1833 का एक्ट ये कहता है कि अब चाय का व्यापार भी भारत के साथ इंग्लैंड की अन्य कंपनियाँ कर सकती हैं। Governor general of India company का सबसे बड़ा अधिकारी होता था भारत में, जो भारत के ऊपर शासन करता था। पहला गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया था विलियम बेंटिक, विलियम बेंटिक, ठीक है। अब ये अर्थात इन 10 लोगों की सलाह पर governor general of India Bharat पर शासन करेगा, ठीक है। अब इसके बाद एक्ट अठारह चार्टर एक्ट अठारह के द्वारा आपके अगला जो प्रोविजन किया गया, समझना इसे, भारत में अठारह से पहले कंपनी में कोई भी व्यक्ति नौकरी के लिए चला जाता, ठीक, और किसी भी व्यक्ति को आपके रख लिया जाता है, मतलब चापलूसी के आधार पर आपके भर्तियाँ होती थी। ओपन कंपटीशन मतलब भारत में एग्जाम की शुरुआत होती है इस एक्ट के द्वारा, और इस एक्ट के द्वारा होने वाला पहला एग्जाम था आईसीएस, इंडियन सिविल सर्विसेज, ठीक। और फर्स्ट इंडियन जिसने आईसीएस को क्वालिफाई किया था सत्येंद्रनाथ टैगोर, रविंद्रनाथ टैगोर के भाई, ये ध्यान रखना यहाँ। तो ओपन कंपटीशन की शुरुआत भारत में अठारह के एक्ट से आपके होती है। इस एक्ट में आपके एक काम और किया गया कि गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया की जो एडवाइजरी काउंसिल थी, एडवाइजरी काउंसिल हमने बताया था ना कि इसमें आपके जो 10 लोगों की ये काउंसिल थी, इस 10 लोगों की काउंसिल में से 5 लोग इधर ट्रांसफर कर दिए, 5 लोग इधर। इस एडवाइजरी काउंसिल को दो हिस्सों में आपके बांट दिया गया।